असलाम अलेकुम विएर्ज मैं हूँ आपका मेजबान इतिशाम रशीद और आप देख रहे हैं शान फैन्सी पूल्ट्री क्लब और शान फैन्सी पूल्ट्री क्लब में आप सबको खोशाम दिगिद आज आपको फैन्सी पूल्ट्री फोर्मिंग के हवाले से चन्द मعلومات بتاؤंगा कि यी कितना मुनाफ़ भक्ष एक करभार है और आप कितनी कम investment के साथ इसे घर की छट पर और इसे असानी से start कर सकते हैं ओरतें भी घरों में इस investment से छोटी सी इस business को start करके अपनी छटों पर या घर में कुई छोटा ऐसा कमरा हो तो वहां से असानी से इसे शुरू कर सकते हैं करेंडली वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को स्लेक्ट कर लें ताके हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक बहासानी पुइंट करें तो चलें आप शुरू करते हैं आप और इस हवाले से मैं आपको भी बताऊंगा चार से पांच ब्रीड्स के हवाले से जो फिल वक्त आप स्टार्ट में उनसे शुरू कर सकते हैं ये बिजनिस और इनकी मरकीट में डिमांड बहुत अच्छी है और बहासानी सेल किये जा सक होते हैं और इनकी नारमली जो कास्ट है प्राइस है वो बी बहुत कम है ठीक है तो स्टार्ट वेस्टिजनस अगर आप करना चाहें तो इन चार ब्रीड्स कर सकते हैं इनमें पॉलिश ब्रीड्लिडियों, मॉक्तलिफ कलर्स होते हैं, सिल्की है इसमें भी डिफरेंट कलर् सिल्वर से ब्राइट और गोल्डन से ब्राइट अभी आगे एक वीडियो में आपको मैं सबसे पहले पॉलिश ब्रीड के हवाले से मालूमात फ्राम करूंगा तो अभी आपको जो वीडियो शो हो रही है काइंडी इसे चाक किरिएगा यह ब्लैक पॉलिश है बैसिकली ठीक ह हो सकती है और यह वीडियो आप देखिएगा अभी यह ब्लैक पॉलिश है वाइट-crusted है क्रस्ट इसके सर पर वाइट है इसमें आपको बफ पॉलिश सिल्वर लेस पॉलिश गूल गूल्डन लेस पॉलिश इसके इलवा ब्लू पॉलिश वाइट पॉलिश मुक्तलिफ कलर हैं लेकिन आप इन से स्टार्ट कर सकते पॉलिश प्रीट की येर ली जो एक्स कपसिटी है वो 140 से 170 तक एक्स ये देती हैं और इसकी मरकीड में बहुत अच्छी डिमांड है इसका चूजा अगर आप सेल करना चाहें तो 250 रुपे से 350 रुपे तक बहासानी मरकीड में सेल किया जा सकते है ठीक है और मजीद इसकी आप खुबसूरती से अंदाजा लगा सकते हैं कि इसे लोग मरकीड में कितना पसंद करेंगे और ये आपके सामने किसी वीडियो जो शेयर की है ये किसी भाई की है और आप दे सकते हैं कि उनके पास हाला कि स्पेस इतनी नहीं है एक मुर्गे के साथ उन्होंने दो मुर्गियां लगाई है अग वैट सेल की बहुत अच्छी ब्रीड है और इसकी बहुत हाई डिमांड है मरकीड में और ये बहासानी आप 300 रुपे से 400 रुपे तक यह मैं मिनिममम बता रहा हूं आप सेल कर सकते हैं इसकी एक्स कपैसिटी जो येरली है 150 रुपे से 180 तक के दरमयान है ठीक है और सेल करने ये हवाले से OLX इस टाइम पाकिस्तान में सबसे बेहतरीन चैनल है जहां पर आप इन्हें बहासानी सेल कर सकते हैं अपना एड लगा कर ठीक है और मजीद इसमें मुक्तलिफ ब्रीड अवेलेबल है कलर इसमें बफ कलर है बलैक कलर है सिल्वर सिल्की भी अवेलेबल है मरकी आपको बहासानी मरकीट से अवेलेबल है 5-6,000 रुपे में अच्छा पेर आपको मिल लेगा इसकी भी एकस कपैसिटी येरली 150-200 एकस है ठीक है और इसकी भी मरकीट में डिमांड बहुत अच्छी है 250 रुपे से 350 रुपे के दरम्यान में आप इसका चूजा जो है वो सेल क कर सकते हैं और सहा पर आप हैवी ब्रीड और उनाय depicts बप्षम.. बढ लगांशन कोब आउब*** नियुदळ रहे सोव हैं इस ये इतना नाजिक नहीं इसक बहाताँ आफिश अप्षमती गरों का और राख सकते हैं जैसे जासे कहते हम वीडियो में देख सकते हoung और ये इस इस तो वीडियो में आपके सामने golden saprite है जो golden colour में और silver is silver saprite ये बहुत तो यची breed है इसकी भी market है डिमांड भात हई आई है आप जो पेर है वह वह गुल्ड से ब्राइट और 6,000 रुपे तकप अच्छा पेर market वार्ट रेयर है तो ये आपको 7-8,000 रुपे तक मिलने का क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं वीडियो में इस तरह की क्वालिटी की आपको पेर्ज लेने हैं तो ये छोटे साइज की प्रीड है बहुत अच्छी और इसकी मार्कीट में डेमांड बहुत आई है अब इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इससे आपने अर्टिफिशल इ निकल वाने के लिए और वेक्सिनेशन बहुत जरूरी है जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि इसमें अडी आई बी ये मुश्तरका एक वेक्सीन है जो आपको आर महीने अपने चिक्स को अपने बर्ड को करनी होगी ताके वो किसी बेमारी से बच सके ठीक है और इसके बाद अभी गुमबोरो की ये भी वेक्सीन जरूरी है ये आपको एक महीने में या 45 दिन में एक दफ़ा आपने बर्ड को करनी होगी ताके वो बिमारियों से बाच सके मजीद चोटी मोटी बिमारी है जिस तरह जो काम नजला ये आप इनसानी जो दौाइया है उनसे इनसे बी इनने कंट्रोल कर सकते हैं मजीद पॉल्ट्री के हवाले से स्पेशल जो दौाईया आती है वो भी यूज कर सकते हैं अर्टिफिशल इंक्यूबेशन में मैं आप आपको बताऊंगा कि आप स्टार्टिंग में एक इनक्यूबेटर ले सकते हैं मैनवल अगर आप सतर से असी इंडो वाला तो आपको तीन से चार हजार रुपे में मिल जाएगा अगर आटमेटिक की तरफ जाते हैं तो वह आपको साथ से आठ हजार रुपे में मिलेगा ठीक हैं तो 21 दिन में आप इंडा उसमें इनक्यूबेटर में रखकर उसे चूजा हैज कर सकते हैं तो आप ये देख सकते हैं कि चार हजार रुपे में अगर आप इनक्यूबेटर लेते हैं और इसके लिए आप ये एक बहुत कम इन्वेस्मेंट के साथ आप बिजनिस कर सकते हैं मजीद स्पेस के हवाले से मैं जरूर आपको बता देता हूँ स्पेस जो बाज लोग बताते हैं कहते हैं कि 5-7 फुट का एक केज होना चाहिए जिसमें आप एक मुरगा पांच मुरगियां रख सकते हैं मैक्सिमम है आप चाहें तो 2-3-4 आपकी जितनी कपैसिटी है फाइनेशली आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं उसके मुताबक आप इसे रख सकते हैं मजीद जिस तरह के आप भी आपने वीडियो में देखा उन भाई के पास स्पेस नहीं थी इसलिए उन्होंने केजेश चोटे 3-4 फुट के उनकी केजेश थे आप ये चाहें तो अपनी घरों के चटों पर खुट से भी बना सकते हैं और कोई मदद ले सकते हैं किसी आप जिस तरह कोई कोई मजदूर हैं उनसे बनवा सकते हैं जाली से खुट बना सकते हैं बहुत असान है अच्छा तो अब आपको पॉलिश के हवाले से बताओं जो आपने सबसे पहले देखी थी बुरीड वो आपको पांच हजार रुपे में पेर मरकीट से बहासानी मिल लेगा उसमें एक फी मिल की प्राइस पच्छे सो और मेल की प्राइस पच्छे सो दो फी मेल लगाते हैं आप तो 75 सुर्वे की आपको ये सेट मिलता है मजीद आप जितना आगे जाना चाहें पांच फी मिल जैसे कि मैंने आपको बताया आप एक के साथ रख सकते हैं सेकंड पर था वाइट सिल्की इसकी भी कॉस 6,000 रुपे है पेर की 3,000 रुपे का मेल है 3,000 रुपे की फी मिल है मजीद आप जितनी चाहें इसके साथ एड़ कर सकते हैं ठीक है उस पर लोगों ने पहले बहुत तनकीद की लेकिन इस वीडियो के बाद आपको अंदाजा हो चुका होगा कि इस तरफ कितना यह प्रॉफिटेवल बिजनेस है ठीक है और सेकेंड अब आप वीडियो के इखताम पर आपको बताऊंगा कि आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुस्तक्बिल में भी आपको हमारी वीडियो मिलती रहे और इंफॉमेटिव वीडियो के लिए आप हमारे साथ कनेक्ट रहें थैंक यू